जोद्पूर की धराईव पस्चिमी सिमा पर एक हफते से भारत और रूस की वायुसेना का संयुक्त युद्ध अभ्यास चल रहा है भारत रूस की वायू सेना का एक सब्ता से जोदपूर एरबेस पर चल रहा संयुक्त युद्ध अभ्यास अविंद्रा 2018 का समापन 21 दिसेंबर को होगा बुद्धवार को अंदिम चरण में पाइलट्स ने एरचिफ मार्शल बियेस धनाव की उपस्तिती में 6 सुखोई, 30 MKI, 5 MiG, 27 विमानों के अलावा हेलिकॉप्टर्स ने हेरत अंग्रिस कर्तब दिखाई अभ्यास के दोरान MI 17 वी, 5 हेलिकॉप्टर से घरूर कमांडों से ओप्रेशन को अंजाम देने, आतंकवादी विरोधी कारवाय को कुछ ही गंटों में पूरा करने का कोशले भी सिखा ये उयुद्ध अभ्यास दोनों देशों के बीच रक्षा सोदों में अहम भूमिका निभाये गे भारत रूस के सुखोई 35 जैसे लड़ा को विमान खरिदने की तैयारी में है भारतिय टिम का नेतरुत्व स्क्वाडरन लीड सुमित गर्ग ने किया उन्होंने कहा कि हमने एक ही जहाज में रूसी पाइलट्स के साथ उडान भर काफे कोछ सीखा ऐसे में यह जानना मात्वा पुर्ण था कि वे मशीन का इस तरह इस्तेमाल करते है रूस की टिम का नेतरुत्व कराय लेफ्ट नेट जनरल लॉरी सुकाव ने इस अब तक का सबसे बहतरिन अनुभाव बताते हुए का कि ऑपरेश्टनल वा उडान दक्षिता के मामले में भारतिय पाइलेट्स हमारी तरह ही पुरे विश्व में स्रिश्टतम है आतंगवास से निपटने के गुर्ब भारतियों से बेदर कोई नहीं सिखा विश्टने को मिला इक दूसरे से मुद्स ज्यादा दिक्कत नहीं हुई काफी चीजे वो भी हम से सीखें हमने भी काफी चीजे उन से सीखी और तालमेलका अच्छा रहा है वह वह चीज एक अच्छी लगी तो तो हम इनके साथ अभ्यास कर रहे हैं वो भी हमारे तरह काफी प्रॉफिशियन्ट है यह जो रशियन एरफोर्स है उसके साथ जब हम एक्साइज करते हैं तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है क्योंकि जो हमारे हवाईजाज हैं जितने फ्लीट्स हैं उन सब रश्या में बने हैं तो यह औरिजिनल एकुप्पंट मैनिफैक्ट्रर हैं जो ने यह हवाईजाज बनाया है तो इन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है और एक दूसरे का नोट ओली एक दूसरे को जानने का मौका मिलता है एक दूसरे के जो सबसे अच्छे बेस प्रैक्टिस है व हम एक दूसरे से ग्यान पा सकते हैं